पहला क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not found in birds. इनमें से वो क्या चीज़ है जो पक्षियों में नहीं पाई जाती है? Pelvic girdle, pectoral girdle, hind limb या फोर लिम्ब। तो जैसा कि हम जानते हैं जो हमारे पक्षी होते हैं उनमें फोर लिम्ब मतलब जो आगे वाले हमारे लिम्स होते हैं, लिम्स बोलते हैं भुजाओं को, वो नहीं प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अब वो प्रेजेंट क्यों नहीं होते हैं? वो प्रेजेंट इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि जो हमारा इवोल्यूशन का प्रोसेस होता है, इवोल्यूशन के दौरान उनके जो फोर लिम्ब हैं वो क्या हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। गायब हो जाने का मतलब ये नहीं है कि कोई काट के ले जाता है या वो उनके शरीर से अपने आप गिर जाते हैं, इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब ये है कि इवोल्यूशन के दौरान जो उनके आगे के जो पैर हैं वो यूजलेस हो जाते थे, क्योंकि बर्ड क्या करती हैं, उड़ने का काम करती हैं। ठीक है, और उनको साथ ही में अपना वेट जो होता है वो कम रखना होता है। वेट कम करने के लिए उनकी जो बोन्स होती है वो कैसी होती हैं, हॉलो, और हॉलो बोन्स को हम कहते हैं न्यूमेटिक बोन्स। और इसी इवोल्यूशन के प्रोसेस में उनके जो फोर लिम्ब होते हैं, मतलब आगे की जो भुजा होती है वो क्या हो जाती हैं, गायब हो जाती हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, the long bones are hollow and connected by air passages, the they are the characteristic of. अब अगले क्वेश्चन में पूछा है लॉन्ग बोन है और क्या है, हॉलो, अंदर से क्या है, खोखली, लंबी बोन्स और अंदर से खोखली, and connected by air passages, मतलब अंदर से खोखली है तो उनमें क्या होता है, एयर पास होती रहती है। ये किसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, रेप्टिलिया, लैंड वर्टिब्रेट्स, एव्स और मैमल्स। तो जैसा कि मैंने अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में बनाया, हॉलो बोन्स, हॉलो बोन्स किस में होती हैं, एव्स में, और एव्स में क्या आते हैं हमारे, बर्ड्स। ठीक है, तो इन्होंने बर्ड्स ना देके क्या दिया हुआ है, एव्स। ठीक है, और बर्ड्स किस में आती हैं, एव्स क्लास में। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, solenocytes are the main excretory structures in. Solenocytes जो हैं वो स्ट्रक्चर्स जो एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स हैं, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स मतलब वो होते हैं जो अपनी बॉडी से वे बाहर वेस्ट मटेरियल डालते हैं। ठीक है, मतलब वो स्ट्रक्चर्स जिनसे वेस्ट मटेरियल निकलता है हमारी बॉडी से। ठीक है, तो सोलेनोसाइट्स जो हैं किसके मेन एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स हैं, echinodermata, platyhelminthes, एनालिड्स और mollusca. तो जैसा कि हम जानते हैं जो हमारे सोलेनोसाइट्स होते हैं वो किसके होते हैं, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स platyhelminthes के होते हैं। ठीक है, और सोलेनोसाइट्स क्या होती हैं, फ्लेम सेल्स होती हैं, और वो कैसे होते हैं, कप शेप होते हैं, और उनमें क्या होता है, सीलिया भी प्रेजेंट्स होता है। ठीक है, सीलिया उनको मैं देखने को मिलेगा और वो क्या होंगे, कप शेप के होंगे। ठीक है, और सोलेनोसाइट्स का ही दूसरा नाम फ्लेम सेल्स से होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, most appropriate term to describe the life cycle of Obelia.
वो टर्म बताओ जो हम ओबेलिया के लाइफ साइकिल को डिस्क्राइब करने के लिए उपयोग कर सकते हैं। ओबेलिया क्या है हमारा? coelentrata. ओबेलिया क्या है हमारा? coelentrata. coelentrata में मेटामॉर्फोसिस, नियोटेनी, मेटाजेनेसिस या ऑल ऑफ these. तो हम जब इस भी coelentrata की लाइफ साइकिल को डिस्क्राइब करते हैं तो हम उसे क्या बोलते हैं? मेटाजेनेसिस। मेटाजेनेसिस का मतलब होता है alternation of generation. Alternation generation में क्या होता है, हमारी दो टाइप की क्या होती हैं, जनरेशन होती हैं। एक होती है पॉलिप फॉर्म और दूसरी क्या होती है, मेडूसा फॉर्म। ठीक है, पॉलिप और मेडूसा दो टाइप की फेज इनकी लाइफ साइकिल में हमें देखने को मिलती है। किसमें? coelentrata में। और coelentrata का ही एग्जाम्पल क्या है? ओबेलिया। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, the lower jaw in mammal is made up of. जो मैमल्स होते हैं, स्तनधारी होते हैं, उनमें जो लोअर जॉ है वो कैसे बना होता है? डेंटरी, मैक्सिल्स, एंगुलर्स या मैंडिबल। तो जो लोअर जॉ होता है उसे हम क्या बोलते हैं? डेंटेरी। ठीक है, ये हमारा है, ये सपोर्ट करता है हमारे टीथ को। ठीक है, ये बहुत छोटे साइज का होता है और क्या होता है, कॉमा शेप बोन होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है which of the following cells found in testis of rabbit secretes male hormone. Rabbit के टेस्टिस में उस सेल्स का नाम बताओ जो मेल हार्मोन सीक्रेट करती है। Epithelial cells, spermatocytes, Leydig cells या सर्टोली सेल्स। तो वो कौन सी सेल्स होती है हमारी? लेडिग सेल्स। ठीक है, जो सीक्रेट क्या करती हैं? मेल हार्मोन, जिसे हम क्या बोलते हैं? एंड्रोजन। ठीक है, या टेस्टोस्टेरोन। और एंड्रोजन क्या काम करता है? Enlargement of external genitalia, secondary sexual characters. मतलब जो एंड्रोजन है ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को डेवलप करने में हेल्प करता है। ठीक है, और एनलार्जमेंट जो हमारा एक्सटर्नल जेनिटिलिया होता है इसके एनलार्जमेंट में, इसके एनलार्जमेंट में भी इसी का रोल होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा what is the common among silver fish, scorpion, crab and honey. इन चारों में कॉमन क्या है? Jointed legs, metamorphosis, compound eye और पॉइजन ग्लैंड्स। तो हम जैसा कि हम देखते हैं सिल्वर फिश, स्कॉर्पियन, क्रैब और हनी बी में कॉमन क्या है? जॉइंटेड लेग्स नहीं होते हैं, क्योंकि जॉइंटेड लेग्स जो होते हैं वो नहीं होते हैं। मेटामॉर्फोसिस भी नहीं होगा, पॉइजन ग्लैंड्स भी स्कॉर्पियन में होता है औरों में नहीं होता है। तो हमारा आंसर क्या होगा? कंपाउंड आईज। कंपाउंड आईज ही एक ऐसा कैरेक्टर है जो इन चारों में क्या होता है? प्रेजेंट होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है the embryonated egg of Ascaris represent. जो एम्ब्रियोनेटेड एग होता है एस्केरिस का वो किसको दर्शाता है? An egg with blastula, an egg with a juvenile, an egg with an egg या फिर एन एग विद गैस्ट्रुला। तो जब भी हम एम्ब्रियोनेटेड एग की बात करते हैं तो उसमें क्या होता है? जुवेनाइल में हम बात करते हैं एग के साथ की। तो हमारा आंसर क्या होगा? Option number B, an egg with a juvenile phase. ठीक है, हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। और जुवेनाइल की भी कौन सी stage? Second stage of juvenile, जो क्या होती है? इन्फेक्टिव स्टेज होती है। किसके लिए? ह्यूमन होस्ट के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा which of the following statement is without exception for sponges. कौन सी स्टेटमेंट बिना किसी एक्सेप्शन के है स्पॉन्जेस के लिए? They all have calcareous spicules, they all have high regeneration power, they have found only in marine water, या फिर they are all radially symmetrical. तो सभी के पास कैलकेरियस स्पाइक्यूल्स होते हैं, ये भी सही नहीं है। कुछ ऐसे होते हैं जिन पे स्पाइक्यूल्स प्रेजेंट नहीं होते हैं, या फिर they are found only in marine, नहीं, सारे मरीन में नहीं होते हैं। They all are radially symmetrical, तो ऐसा भी नहीं है कि सारे ही रेडियली सिमेट्रिकल हों। अब देखते हैं option number two, they have high regeneration regenerative power. Yes, उनमें हाई रिजनरेटिव पावर होता है। किसमें? स्पॉन्जेस में। यही क्या होगा इसका? बिना किसी एक्सेप्शन के प्रेजेंट होता है उनमें। ये कैरेक्टरिस्टिक्स रिजनरेटिव पावर का, और यही रिजनरेटिव पावर जो है ह्यूमंस के लीवर में भी होती है। ठीक है, अगर थोड़ा बहुत हमारा लीवर डैमेज हो गया तो अपने आप को वो रिजनरेट कर सकता है। ठीक है, लेकिन छोटा मोटा पार्ट, ये नहीं कि आधा लीवर गायब है और हम सोच रहे हैं वो रिजनरेट हो जाए, तो ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है when an animal has both the characters of male and female is called. एक एनिमल है जिसमें मेल के कैरेक्टर भी है फीमेल के कैरेक्टर भी है, हम उसे क्या बोलेंगे? Super female, super male, intersex या गाइंड्रोमॉर्फ। तो ऐसा प्राणी जिसमें दोनों के कैरेक्टर हो, मेल के भी और फीमेल के भी, उसे क्या कहते हैं? गाइंड्रोमॉर्फ। और इसी को ही हम दूसरे नाम से भी जानते हैं, जो क्या होता है? हर्माफ्रोडाइट। ठीक है, और हर्माफ्रोडाइट का एग्जाम्पल है अर्थवॉर्म। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है coelom is found between. Coelom जो है वो किनके बीच में मिलती है? तो जैसा कि हमें इसका पता होना चाहिए, मीजोडर्म और एंडोडर्म के बीच में क्या होती है? हमारी सीलोम प्रेजेंट होती है। ठीक है, सबसे बाहर क्या होती है? एंडोडर्म। सबसे बाहर होती है एक्टोडर्म, फिर मीजोडर्म, फिर एंडोडर्म। और एंडोडर्म और मीजोडर्म के बीच की खाली जगह को हम क्या बोलते हैं? सीलोम। ठीक है, खाली जगह को कैविटी बोलते हैं, बेसिकली वहां पे सीलोम प्रेजेंट होती है। ठीक है, मीजोडर्म और एंडोडर्म के बीच।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा pneumatic bone is found in. Pneumatic bone जैसे कि हमने बात करी थी कौन सी बोन्स होती हैं, लॉन्ग एंड हॉलो बोन्स, वो किसमें प्रेजेंट होती हैं, बर्ड्स में। और बर्ड्स का एग्जाम्पल कौन सा है, शार्क, राणा, पिजन और व्हेल। राणा है फ्रॉग, फ्रॉग का इन्होंने नाम दे रखा है राना ट्रिग्ना। व्हेल और शार्क को आप जानते हैं। पिजन क्या है हमारा बर्ड का एग्जाम्पल, और बर्ड में क्या होती है हमारी खोखली बोन्स, जिनको हम न्यूमेटिक बोन के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा nephridia in earthworm are analogous to. Nephridia जो है अर्थवॉर्म में वो किसके समान है, Nematoblast of hydrilla, flame cells of planaria, gills of prawns या फिर ट्रैकिया ऑफ इंसेक्ट्स। तो अर्थवॉर्म में नेफ्रिडिया क्या काम करता है, उसी का जो काम करे वही हमको इनमें से बताना है। तो कौन सा होगा, फ्लेम सेल्स ऑफ प्लेनेरिया। ये दोनों ही क्या काम करते हैं, एक्सक्रीशन में, इसमें फ्लेम सेल्स और इसमें नेफ्रिडिया। नेफ्रिडिया अर्थवॉर्म का क्या है, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर, और फ्लेम सेल्स क्या है, प्लेनेरिया का एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स। ठीक है, तो ये दोनों क्या काम करते हैं, सेम काम करते हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, एनालॉगस स्ट्रक्चर। काम सेम करते हैं और स्ट्रक्चर्स दिखने में क्या है, डिफरेंट हो, और उन्हीं को क्या बोलते हैं, एनालॉगस स्ट्रक्चर्स। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा which of the following is common among mammals. Mammals में कौन सी चीज कॉमन होती है? They undergo no moulting, they have seven cervical vertebra, they are carnivorous या फिर they have ventral nerve cord. तो मैमल्स में जो सबसे कॉमन होती है वो क्या होती है? माउल्टिंग नहीं होती है किसी भी मैमल्स में। ठीक है, तो ये क्या है? कॉमन है। अगला क्वेश्चन है हमारा the formation of canal system in sponges is due to. जो कैनाल सिस्टम बनता है स्पॉन्जेस में वो किसकी वजह से होता है? Folding of inner walls, gastrovascular system, reproduction या फिर पोरस वॉल्स। तो जैसा कि हम जानते हैं पोरस वॉल्स के कारण क्या होता है? कैनाल सिस्टम बनता है। किसमें? स्पॉन्जेस में। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी क्या होगा? Correct answer. तो जो कैनाल सिस्टम है, कैनाल सिस्टम के कारण ही स्पॉन्जेस में क्या होता है? न्यूट्रिशन का काम होता है, N U T R I T I O N, nutrition पोषण का काम होता है। दूसरा है रेस्पायरेशन, मतलब स्वतंत्र जो हमारा श्वसन तंत्र है वो कार्यरत करता है। और तीसरा क्या है हमारा? एक्सक्रीशन, मतलब हमारा जो भी मेटाबॉलिक वेस्ट होगा ये हमारी बॉडी से निकलेगा। ठीक है, इन्हीं की मदद से। और वो कौन है? कैनाल सेल्स, किसमें? स्पॉन्जेस में। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा which of the following organism possesses characteristics of a plant and animal. ऐसा कौन सा एनिमल, ऐसा कौन सा इनमें से ऑप्शन है जिसमें प्लांट और एनिमल दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स मौजूद होते हैं? यूग्लिना, पैरामीशियम, बैक्टीरिया और माइकोप्लाज्मा। तो जैसा कि हम बहुत ही अच्छी तरीके से जानते हैं वो कौन सा है हमारा? यूग्लिना। यूग्लिना में क्या होता है? क्लोरोफिल होता है, या फिर क्या होता है?
क्लोरोफिल। क्लोरोफिल के कारण वो किसका कैरेक्टर शो करते हैं? प्लांट्स का। और एनिमल्स, जब मान लो धूप नहीं होती है तो क्लोरोफिल किसी काम का नहीं रह जाता, क्योंकि क्लोरोफिल से फोटोसिंथेसिस करने के लिए क्या चाहिए होती है? सनलाइट। और जब सनलाइट नहीं होगी तो यूग्लीना जो है वो दूसरे बॉडी के ऊपर चला जाता है, मतलब दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर जाके अपना भोजन उनसे प्राप्त करता है, ठीक है। और ये किसका कैरेक्टरिस्टिक्स है? एनिमल्स का। तो इस वजह से यूग्लीना जो है दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स अपने पास रखता है, प्लांट और एनिमल के। अगला क्वेश्चन है हमारा, besides Annelida and Arthropoda the metamerism is exist exhibited by. Annelida और आर्थ्रोपोडा के अलावा मेटामेरिज्म किसमें देखने को मिलता है? mollusca, एक्सेंथोफिरा, सिस्टोडा या फिर कॉर्डेटा। तो जैसा कि हमें पता है मेटामेरिज्म किसमें देखने को मिलता है? एनालिडा, आर्थ्रोपोडा और, और देखने को मिलता है हमारा कॉर्डेट्स में। किसमें? कॉर्डेट्स में या फिर कॉर्डेटा में। अगला क्वेश्चन है हमारा, the function of contractile vacuole in protozoa. Protozoa में जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल का फंक्शन क्या है? ऑस्मोरेगुलेशन, रिप्रोडक्शन, लोकोमोशन या डाइजेशन ऑफ फूड। तो जैसा कि हम बखूबी तरह से जानते हैं वैक्यूल का क्या काम होता है? ऑस्मोरेगुलेशन में हेल्प करता है हमारी बॉडी की, ठीक है, हमारी मतलब प्रोटोजोआ के बॉडी की। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है the organism attach to the substratum. Organism attach है किसी भी सबस्ट्रेटम से, जनरली पोजेस, वो उसमें क्या होता है? ठीक है, सबस्ट्रेटम, सबस्ट्रेटम मतलब होता है जिस भी जगह पर वो जुड़ा होता है किसी से, ठीक है। सबस्ट्रेटम में, सबस्ट्रेटम जो है इसमें हम पत्थर को भी ले सकते हैं कि सबस्ट्रेटम है या कोई वुड है, उसको हम क्या यूज़ करते हैं? सबस्ट्रेटम। या फिर जहाँ से जो ऑर्गेनिज्म फूड लेता है उसे क्या बोलते हैं? सबस्ट्रेटम, ठीक है। अब इसमें बोला गया है जो ऑर्गेनिज्म अटैच हो सबस्ट्रेटम पे उसके पास क्या होगा? A single opening of the digestive canal, cilia on the surface to create water current, radial symmetry या फिर असिमेट्रिकल बॉडी। तो जैसा कि हमें पता है जब भी ऑर्गेनिज्म अटैच होता है किसी भी सबस्ट्रेटम से तो उसमें हमें क्या देखने को मिलता है? रेडियल सिमेट्री, ठीक है। रेडियल सिमेट्री का मतलब है कहीं से भी ऑर्गेनिज्म को काट लो वो दो हिस्सों में डिवाइड या फिर दो बराबर हिस्सों में डिवाइड नहीं हो सकता है, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, वो क्या है? Sympathetic nerve in mammal arises from. जो हमारी सिंपैथेटिक नर्व्स होती हैं हमारी बॉडी में दो टाइप की नर्व्स होती हैं, सिंपैथेटिक नर्व और एसिम्पैथेटिक नर्व। और जो सिंपैथेटिक नर्व्स होती हैं वो मैमल्स में कहाँ से निकलती हैं या मतलब उनकी उत्पत्ति कहाँ से होती है? Sacral nerves, three seven nine ten tenth cranial nerve या थोरैकोल्यूमिनर नर्व्स या सर्वाइकल नर्व्स। तो जो हमारी सिंपैथेटिक नर्व्स होती है इनका हमारा ओरिजिन पॉइंट जो माना जाता है, कहाँ पे माना जाता है? थोरैकोल्यूमिनर नर्व्स में इनका क्या माना जाता है? ओरिजिनेशन पॉइंट। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
पहला क्वेश्चन है हमारा Aristotle's lanterns occur in class. जो एरिस्टोटल लैंटर्न है वो कौन सी क्लास में देखने को मिलता है? अब ये एरिस्टोटल लैंटर्न होता क्या है? तो यार ये जो होता है ना, इसे इसको सिंपल सा बोला जाता है दांतों के लिए। जो टीथ होते हैं ना, टीथों के लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है एरिस्टोटल लैंटर्न। अब क्यों यूज़ किया जाता है? सर्कल की शेप में अगर पांच दांत मौजूद हों, एक दो तीन चार पाँच, एक सर्कल की शेप में मौजूद हों, ठीक है, और वो दांत कैसे हों? हार्ड और क्या हों? शार्प, मतलब नुकीले हों और बहुत ही मजबूत हों, ठीक है। और कैसे मिले? एक सर्कल के शेप में, या सर्कल बना रहे हो, पांचों मिलके एक सर्कल को बनाते हो, ठीक है, तो हम उसे क्या बोलेंगे? Aristotle lantern. एरिस्टोटल इसलिए लिखा गया है क्योंकि ये ढूंढा था किसने? एरिस्टोटल ने, या इसको देखा था सबसे पहली बार किसने? एरिस्टोटल ने। और किस में देखा था? सी अर्चिन में देखा था, ठीक है। अब ये एरिस्टोटल है कौन? तो एरिस्टोटल भाई साहब जो हैं ये हैं हमारे ग्रीक के फिलोसोफर, साइंटिस्ट या फिर कह सकते हैं टीचर, ठीक है। ये जो मतलब ये जो स्ट्रक्चर है ये इन्होंने सबसे पहले डिस्क्राइब किया था अपनी बुक में, जिसका क्या नाम था? हिस्टोरिया एनिमिलिया या फिर हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स में, ठीक है। अब देखते हैं ये मिलता किसमें है। तो यार देखो इसमें ऑप्शन दे रखा है इकाइनोइडिया, एरिस्टोइडिया, होलोथुरिडिया या फिर ऑफिरिडिया। तो जैसे कि मैंने बताया किसमें? सी अर्चिन में। सी अर्चिन इकाइनोइडिया क्लास में मौजूद होता है, ठीक है। मतलब ये जो स्ट्रक्चर है ये एरिस्टोटल लैंटर्न इकाइनोइडिया क्लास में प्रेजेंट होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा स्टारफिश बिलोंग टू। स्टारफिश कौन सी में आती है? एस्टेरोइडी, ओफिरिडी, होलोथुरिडी या क्रिनोइडी। तो दुनिया को पता है स्टारफिश किस में आता है? एस्टेरॉइडी में, ठीक है, या एस्टेरियासिस जो होता है इसका क्या होता है? नेम होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा eye of the molluscan group that resembles vertebrate is. जो आई है मोलस्कन ग्रुप की वो वर्टिब्रेट आई से क्या करती हैं? रिजेंबल करती हैं। तो आपका उस वर्टिब्रे का नाम बताना है, ठीक है, जिस ग्रुप में वो रिजेंबल करती हैं, बाइवाल्विया, गैस्ट्रोपोडा, पेलिसाइपोडा या सिफेलोपोडा। तो जैसा कि आपको पता है किसमें रिजेंबल करती है? सिफेलोपोड्स से।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, आपको कैसे डिफरेंस कर सकते हैं अडल्ट क्यूलेक्स और एनोफिलिस में? ठीक है, मतलब आपको दे दिया है क्यूलेक्स और एनोफिलिस, तो आप बताओ आप किसकी मदद से उन दोनों में भेद कर सकते हो या अंतर बता सकते हो, माउथ पार्ट या कलर से, सेटिंग पोस्चर उनके बैठने के तरीके से, या फिर एंटीना या विंग से, या फिर फीडिंग हैबिट से। तो जैसे कि हम देखते हैं हम क्यूलेक्स और एनोफिलिस को उनके सिटिंग पोस्चर से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ठीक है, उनके सिटिंग पोस्चर से कि वो कैसे बैठी है, एक फ्लैट बैठता है और एक जो है उसकी टेल थोड़ी ऊपर को रहती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा sound box of bird is called. जो बर्ड का साउंड बॉक्स होता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो ये भी आप सभी को पता होगा, साउंड बॉक्स को हम क्या बोलते हैं? साइरिंग्स बोलते हैं। किसमें? बर्ड्स में। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है पेरीप्लांटा अमेरिकाना इज, जो हमारा पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना है ये क्या है? नॉक्टूरल है, ओमनीवोरस है, हाउस होल्ड पेस्ट है। अमेरिकाना, पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना क्या होता है? कॉकरोच होता है हमारा। ठीक है, it is because it act as a scavenger, ये इसलिए क्योंकि ये क्या करता है? स्केवेंजर की तरह काम करता है। ठीक है, A is true but R is false, A is true but R is true, both A and R are true but R is correct explanation of A, या फिर both A and R are true but R is not correct explanation of A. A है हमारा एजर्शन और आर क्या है इसका रीजन, मतलब जो हमारी एजर्शन की स्टेटमेंट है इसी बात को अगर हमारा आर सत्यापन करे तो ये क्या होंगे, दोनों सही होंगे, मतलब एजर्शन और रीजन हमारे दोनों सही होंगे। ठीक है, तो हम क्या देखते हैं इसमें, हमारा जो पेरीप्लानेटा अमेरिकाना है ये नॉक्टूरल भी होता है, ओमनीवोरस भी होता है और हाउस होल्ड पेस्ट भी होता है, मतलब घर में पाए जाने वाला एक कीट भी होता है। ठीक है, और ये इसलिए है क्योंकि ये एक्ट करता है स्केवेंजर की तरह। तो जैसा कि हम देखते हैं ये पेरीप्लानेटा हमारा ओमनीवोरस है, ठीक है, हाउस होल्ड पेस्ट भी है, ठीक है, नॉक्टोरल भी है, ठीक है, लेकिन ये जो बात लिखी है कि ये स्केवेंजर की तरह काम करता है, ये कहीं से भी नॉक्टोरल, ओमनीवोरस और हाउस होल्ड इन तीनों की बात को जस्टिफाई नहीं करता है। ठीक है, लेकिन ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है, तो हमारा ऑप्शन नंबर क्या होगा, D, both A and R are true but R is not correct explanation of A. ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा एस्केरिस लार्वा इज कॉल्ड. जो हमारा एस्केरिस होता है इसके लार्वा को क्या कहते हैं? सिस्टिसेरस, रेब्डिफॉर्म, हेक्सासिंथ या ऑन्कोस्फीयर। तो एस्केरिस को लार्वा को हम क्या बोलते हैं? रेब्डिटीफॉर्म, रेब्डिटीफॉर्म बोलते हैं हम एस्केरिस के लार्वा को। अगला क्वेश्चन है हमारा what is true about Taenia. Taenia के बारे में क्या सही है? Male organ occur in posterior proglottids, male organ occur in anterior proglottids, female organ occur in anterior proglottids या फिर mature proglottids contain both male and female organs. तो जैसा कि हम जानते हैं जो हमारा मैच्योर प्रोग्लोटिड्स होता है, मैच्योर प्रोग्लोटिड्स होता है, इसमें मेल और फीमेल ऑर्गन दोनों प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। टीनिया का पूरा नाम क्या होता है? Taenia solium. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है the simplest type of canal system in porifera. जो बहुत ही सिंपल टाइप का कैनाल सिस्टम है porifera में, वो कौन सा होता है? एस्कन, ल्यूकन, साइकन या हमारा रेडियल। तो जैसा कि आप जानते हैं एस्कन क्या होता है? सबसे सिंपल टाइप का कैनाल सिस्टम होता है और इस कैनाल की वजह से ही इनमें क्या होता है? रेस्पायरेशन होता है और अपना फूड लेते हैं और क्या होता है? अपना एक्सक्रीशन होता है इसके द्वारा, कैनाल सिस्टम के ही द्वारा हेल्प करता है, मतलब कैनाल सिस्टम इनके इन इन चीज़ों में। अगला है हमारा एन एग लेइंग मैमल। ऐसा मैमल बताओ जो अंडे देता हो। मैमल जनरली क्या देते हैं? किसी भी बच्चे को जन्म देते हैं, give birth to the young ones. लेकिन एक ऐसा ही मैमल है जो क्या देता है? इससे अंडे देता है। वो कौन सा है? कैंगरू, कोला, प्लेटिपस या वेल। तो जैसा कि हम जानते हैं प्लेटिपस क्या है? हमारा वो स्तनधारी है जो क्या देता है? अंडे देता है। ठीक है, अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा kidney of adult rabbit is. जो हमारा रैबिट है, रैबिट की किडनी कैसी होती है अडल्ट रैबिट की? प्रोनेफ्रोस, मेटानेफ्रोस, मीजोनेफ्रोस या ओपिस्थोनेफ्रोस। तो वो क्या होती है? मेटानेफ्रोस, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है हमारा होम्योस्टेसिस इज. होम्योस्टेसिस क्या होता है? Tendency to change with change in environment या टेंडेंसी टू रेजिस्ट चेंज या फिर डिस्टर्बेंस इन रेगुलेटरी कंट्रोल या फिर plant and animal extract use in homeopathy. तो होम्योस्टेसिस क्या होता है? होम्योस्टेसिस का मतलब होता है अपनी बॉडी में कभी भी चेंज को ना होने देना या रेजिस्ट करना। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा इसका correct answer, tendency to resist change. ठीक है, मतलब बदलाव को रोकना, ठीक है, या बदलाव के प्रति
या फिर मैं बोलूँ अपने बॉडी में किसी बदलाव को ना होने देना, ये किसकी प्रॉपर्टी है? होम्योस्टेसिस की। अगला क्वेश्चन है हमारा, which one occur in echinodermata. Echinodermata में क्या प्रेजेंट होता है? Bilateral symmetry, radial symmetry, porous body या फिर सॉफ्ट स्किन। तो जैसे जैसे हम echinodermata की बात करेंगे, echinodermata में क्या होती है? रेडियल सिमेट्री होती है, ठीक है। लेकिन जब उसका लार्वा, जब अपने वो लार्वा स्टेज में होता है तो उसमें क्या होती है? बायलेटरल सिमेट्री प्रेजेंट होती है। किसमें? echinodermata या फिर स्टार फिश में। अगला क्वेश्चन है हमारा, an insect regarded as greatest mechanical barrier of tissue is. वो इंसेक्ट जिसको बोला जाता है सबसे ज़्यादा मैकेनिकल बैरियर होता है किसी भी डिजीज़ का, वो कौन सा होता है? पेडिकुलस, साइमेक्स, मस्का या जीनोफाइलिस। तो कौन सा होता है हमारा? Musca. Musca domestica house fly को हम बोलते हैं, ठीक है। Greatest mechanical carrier of disease, मतलब सबसे ज़्यादा कौन कैरी करता है डिजीज, क्या करता है? मस्का डोमेस्टिका। ये क्या होती है हमारी? हाउस फ्लाई, या मैं कह सकता हूँ मस्का फैमिली के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, metamorphosis of insect is regulated through. Metamorphosis जो है इंसेक्ट में कौन सा हार्मोन रेगुलेट करता है, या फिर मैं ये बोलूँ मेटामॉर्फोसिस है वो कौन से हार्मोन के द्वारा होता है? फेरोमोन, थायरोक्सिन, एसिडिसोन या ऑल ऑफ दिस. तो मेटामॉर्फोसिस क्या होता है? एक जाइगोट से अडल्ट बनने के बीच में जिन जिन प्रोसेस से कोई ऑर्गेनिज्म गुजरता है, वो चेंजेस जो भी होते हैं उसकी लाइफ साइकिल में, उन्हीं को बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। जैसे कि सबसे पहले क्या होता है? एग बनता है, किसी भी फीमेल एग बनाती है, ठीक है, मेल स्पर्म बनाता है। फिर क्या होता है? उनका फर्टिलाइजेशन होता है। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बनता है? जाइगोट बनता है। जाइगोट से क्या बनता है? एम्ब्रियो बनता है। एम्ब्रियो से क्या बनता है? लार्वा स्टेज आती है। लार्वा स्टेज के बाद प्यूपा आता है, ठीक है। लार्वा हो गया और प्यूपा हो गया। प्यूपा किसमें बनता है? कैटरपिलर में बनता है। और कैटरपिलर से क्या होती है? मतलब उसकी अगली स्टेज अडल्ट फॉर्म आती है, ठीक है। Larva, caterpillar, pupa, adult stage, तो ये जितनी भी सारी हमारी स्टेज हैं इन सभी को मिलाकर क्या कहते हैं? मेटामॉर्फोसिस, ठीक है। तो ये जो हो रही है, इतने उसके चेंजेस हो रहे हैं उसकी बॉडी में, उसकी लाइफ साइकिल के दौरान, वो कौन सा हार्मोन करता है? तो वो कौन सा करता है? एसीडिसोन, ठीक है। बाकी फेरोमोन हमारा होता है सेक्सुअल हार्मोन होता है जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। इसमें क्या होता है, फीमेल जो होती है उसकी बॉडी से फेरोमोन्स निकलता है, फिर वो हवा में जाता है, जिसके कारण मेल अट्रैक्ट हो जाता है फीमेल की तरफ। बाकी जो थायरोक्सिन है, थायरोक्सिन हमारे बॉडी के मेटाबॉलिक रेट को रेगुलेट करता है, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में है classification of porifera is based on. जो porifera का क्लासिफिकेशन है वो किस पे बेस्ड है? ब्रांचिंग पे, स्पाइक्यूल्स पे, रिप्रोडक्शन पे या सिमेट्री पे? तो दुनिया जानती है इसका आंसर स्पाइक्यूल्स पे क्या है, porifera का क्लासिफिकेशन बेस्ड है। अगला क्वेश्चन है हमारा the excretory feature of flatworm या टीनिया आर. जो एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स हैं फ्लैटवॉर्म में या टीनिया में वो कौन से हैं? तो जैसा कि हम जानते हैं टीनिया में कौन से होते हैं, टीनिया में क्या होते हैं हमारे फ्लेम सेल्स प्रेजेंट होते हैं टीनिया सोलियम में एक्सक्रीशन के लिए या फिर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स फ्लेम सेल्स मौजूद होती हैं। Bladder worm Cysticercus is the larva stage of. जो ब्लैडर वॉर्म है या सिस्टीसेरस में जो लार्वा स्टेज किसकी है, टेप वॉर्म की, राउंड वॉर्म की, पिन वॉर्म की या लिवर फ्लोक की? तो ये किसकी होती है, ये होती है हमारी टेप वॉर्म की। टेप वॉर्म की लार्वा स्टेज कैसी होती है, सिस्टी सर्कस या ब्लैडर वॉर्म की। अगला क्वेश्चन है हमारा ecdysis is the shielding of. Ecdysis किसके निकलने को बोलते हैं? शेडिंग का मतलब होता है अपने आप किसी की बॉडी में से किसी चीज़ का गिर जाना, ठीक है, या अपने आप किसी बॉडी से किसी का गिर जाना। जैसे सांप में क्या होते हैं, उनकी बाहर की जो खाल होती है वो अपने आप कुछ समय बाद गिर जाती है, ठीक है, तो हम क्या बोलते हैं, outer layer of snake is shedding, ठीक है। पहला ऑप्शन है हमारा स्ट्रेटम कॉर्नियम, एपिडर्मिस, डर्मिस या फिर स्ट्रेटम मेल्फिजी। तो एक्डाइसिस जो होता है वो हमारा क्या होता है, स्ट्रेटम कॉर्नियम का गिरना। अगला क्वेश्चन है हमारा पेंगुइन अकर्स इन। पेंगुइन कहाँ मौजूद होते हैं? तो जैसा कि हम जानते हैं पेंगुइन होते हैं हमारे ठंडे प्रदेशों में। ऑप्शन देख लेते हैं, ऑस्ट्रेलिया, एंटार्क्टिका, अफ्रीका या फिर अमेरिका। तो पेंगुइन कहाँ प्रेजेंट होते हैं हमारे? एंटार्क्टिका में। एंटार्क्टिका क्या है, एक ठंडा एरिया है, मतलब जहाँ बर्फ़ बर्फ़ ज़्यादा मिलती है, ठीक है, या फिर जहाँ का टेम्परेचर काफ़ी लो होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा kala azar and oriental sore are spread by. Kala azar और जो ओरिएंटल सोर हैं ये इसको कौन फैलाता है, ठीक है, house fly, bed bug, sand fly या फिर फ्रूट फ्लाई। तो जो काला अजर है और ओरिएंटल सैर है इनको फैलाने वाला प्राणी क्या होता है हमारा, सैंड फ्लाई, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर सी। तो यही क्या हो जाएगा हमारा इसका करेक्ट आंसर। अब सैंड फ्लाई में भी जो हमारी अडल्ट फीमेल होती है वही इसको क्या करती है, फैलाने में मदद करती है। क्वेश्चन है हमारा Malpighian tubules are, Malpighian tubules क्या होते हैं? तो यार तो दुनिया जानती है, मेल्फिजियन ट्यूब्यूल्स होते हैं इंसेक्ट के क्या होते हैं, एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होते हैं, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर वन है। अगला क्वेश्चन है हमारा Taenia saginata differs from Taenia solium in, जो टीनिया सेजिनाटा है वो टीनिया सोलियम से किस प्रकार डिफरेंट है? Absence of scolex hooks, absence of scolex hooks and uterine branching, absence of scolex hooks and presence of both male and female reproductive organ, या फिर प्रेजेंस ऑफ स्कोलेक्स हुक्स। तो जैसा कि हम जानते हैं टीनिया सेजिनाटा में स्कोलेक्स हुक्स नहीं होता है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए, स्कोलेक्स हुक्स टीनिया सोलियम में प्रेजेंट होता है लेकिन सेजिनाटा में नहीं होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा ऑन्कोस्फीयर्स अकर्स इन, जो ऑन्कोस्फीयर्स हैं वो किस में मौजूद होते हैं? फेशियोला, एस्केरिस, टीनिया या फिर प्लेनेरिया। तो जैसा कि हम जानते हैं ऑन्कोस्फीयर्स हमारे किस में प्रेजेंट होते हैं, टीनिया सोलियम में। ये क्या होती है, एक स्टेज होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है eutherians are characterised by, eutherians जो हैं उनका हमें कैसे पता लगता है कि वो यूथेरियंस है? Hairy skin, true placentation, ovoviviparity या ग्लैंडुलर स्किन। तो जो हमारे यूथेरियंस हैं इनमें ट्रू प्लेसेंटेशन पाई जाती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है which bone of bird is form, जो विश बोन है बर्ड की वो किससे होती है? Pelvic girdle, skull, hind limbs या पेक्टोरल गर्डल या क्लेविकल, ठीक है। जो विश बोन है बर्ड की वो क्या बनाती है? तो वो जो बनाती है हमारी क्लेविकल्स बनाती है, या फिर बोले पेक्टोरल गर्डल, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं हमने अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन हमसे बोलता है flight muscle of bird are attach to, जो फ्लाइट मसल्स हैं बर्ड की, मतलब जो वो मसल्स जो उसको उड़ने में मदद करती हैं वो किससे जुड़ी होती हैं? Clavicle, keel of sternum, scapula या फिर कोराकॉइड। तो वो किससे जुड़ती है? स्टर्नम से, कील ऑफ स्टर्नम से, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा है ए कॉर्डेट कैरेक्टर is, chordate का क्या कैरेक्टर है? गिल्स का प्रेजेंट होना, स्पाइरेकल्स होना, पोस्ट एनल टेल होना या काइटिनस एक्सोस्केलेटन, मतलब उनका जो बाहर का जो तंत्र है, या मैं बोलूँ जो उनके बाहर का स्केलेटन सिस्टम है वो काइटिन का बना होना। तो जैसे कि हमें पता है जितने भी कॉर्डेट्स होते हैं उनमें पोस्ट एनल टेल प्रेजेंट होती है, ठीक है, इसीलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारा अर्थवॉर्म आर, अर्थवॉर्म क्या है? हमारे लिए यूजफुल है, हार्मफुल है, ज़्यादा यूजफुल है हार्मफुल होने से, या फिर ज़्यादा हार्मफुल है। तो अर्थवॉर्म क्या होते हैं? हमारे लिए यूजफुल होते हैं। इन्हें किसानों का दोस्त भी कहा जाता है क्योंकि ये अर्थ के या फिर हम बोलें सॉइल के न्यूट्रिएंट कंटेंट को, न्यूट्रिएंट कंटेंट को इंक्रीज कर देता है, जिससे कि किसानों की फसल जो है, उनकी फसल वो बहुत ही अच्छी होती है या फिर किसानों की पैदावार बढ़ जाती है। तो इसीलिए हम क्या बोलते हैं, केंचुओं को किसानों का मित्र भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, transfer of Taenia to secondary host occur as. Taenia का ट्रांसफर सेकेंडरी होस्ट में किससे होता है? ऑन्कोस्फीयर, सिस्टिसेरस, मोरुला या फिर एग। तो जैसा कि हमें जानता है ऑन्कोस्फीयर से क्या होता है, सेकेंडरी होस्ट में ट्रांसफर होता है टीनिया का, ठीक है, जो कि क्या है, इसके लाइफ साइकिल दो में, दो होस्ट में कंप्लीट होता है, पिग में और मैन में, ठीक है, किसका, टीनिया का। अगला क्वेश्चन है हमारा, जेलीफिश बिलोंग टू क्लास। जो हमारी जेलीफिश है वो कौन सी क्लास में है? साइकोफजोआ, हाइड्रोजोआ, एंथोजोआ या फिर नन ऑफ these. तो जेलीफिश हमारी किस में आती है? स्काइफोजोआ में, ठीक है, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर बी है। अगला क्वेश्चन है हमारा, fish which can be used in biological control of mosquito. वो मछली बताओ जो मॉस्किटो या फिर मॉस्किटो के लार्वा को हटाने में हमारी मदद करती है, ठीक है। बायोलॉजिकल इसलिए बोला है क्योंकि ये इसको खा जाती है, ठीक है, या फिर लार्विसाइडल फिश, लार्विसाइडल फिश उसको बोलते हैं जो लार्वा खाती है किसके, मॉस्किटो को, ठीक है। तो हम देखते हैं हमने ऑप्शन ईल, कार्प, कैटफिश या गैम्बूशिया। तो जैसा कि हम जानते हैं जो हमारी गैम्बूशिया है, गैम्बूशिया को हम क्या बोलते हैं, लार्वा ईटिंग फिश, लार्वा खाने वाली मछली, ठीक है। और यही मान लो किसी एरिया में मच्छर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो वहाँ एक पॉन्ड होगा, पॉन्ड में क्या होंगे, मच्छर होंगे, ठीक है। तो अगर हम उस पॉन्ड में गैम्बूशिया डाल देंगे तो उस इलाके में बीमारियाँ होनी कम हो जाएंगी, ठीक है, क्योंकि हमें पता है जो पानी है वो वहाँ पे क्या रहते हैं, मॉस्किटो बहुत ज़्यादा रहते हैं, और मॉस्किटो पानी में ही अपने अंडे देते हैं, और अंडे से क्या निकलेगा, लार्वा। अगर उस लार्वा को ये मछली खा जाएगी तो मच-, मच्छर होंगे नहीं, और मच्छर नहीं होंगे तो उस एरिया में बीमारी भी अपने आप क्या हो जाएगी, कम होनी चालू हो जाएगी, ठीक है। मॉस्किटो बॉर्न जो भी डिसीजेज हैं वो अपने आप कम होनी चालू हो जाएगी। तो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है हमारा, hair occurs in all mammal except those of. Hair जो हैं, बाल जो हैं, सभी मैमल्स में होते हैं, सिर्फ इनको छोड़कर। बताने हैं वो कौन से हैं, रोडिएंटा, प्राइमेटा, कायरोप्टेरा या सिटेसी। तो सिटेसी फैमिली के मेंबर को छोड़ के या सिटेसी क्लास को छोड़कर सभी मैमल्स में क्या होते हैं, बाल हमें देखने को मिलते हैं उनके बॉडी के ऊपर।
अगला क्वेश्चन है बर्ड वर्टिब्रे आर, जो बर्ड की वर्टिब्रे है वो कौन सी है? एसिलोस, हेटेरोसिलस, एम्फीसिलस या पोरोसिलस। तो जो हमारी बर्ड है, बर्ड की जो वर्टिब्रे है वो कौन सी होती है? हेटेरोसिलस, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है हमारा feet of kingfisher are modified for, जो हमारा किंगफिशर होता है उसके पैर किसमें मॉडिफाई होते हैं? वेडिंग, पर्चिंग, रनिंग या कैचिंग। तो जब भी उसको वेडिंग करनी होती है उसमें उसके फीट क्या होते हैं? मॉडिफाइड होते हैं, ठीक है, फीट। अगला क्वेश्चन है हमारा both male and female pigeon secrete milk through, जो मेल और फीमेल पिजन है वो मिल्क सीक्रेट करती है किसके द्वारा? Salivary gland, modified sweat gland, crop या फिर गिजर्ड। तो क्रॉप के द्वारा जो भी हमारा मेल और फीमेल पिजन है वो क्या सीक्रेट करती है? मिल्क। अगला क्वेश्चन है हमारा टिफ्लोस इस, जो टिफ्लोस है ये क्या होता है? तो टिफ्लोस जो होता है इसे हम क्या बोलते हैं? ब्लाइंड स्नेक के नाम से जानते हैं। इस स्नेक के जो आँख होती हैं, आँख के आगे क्या होती है? स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब स्केल्स इसके आँख के आगे होंगे तो इसे कुछ भी नहीं दिखाई देगा, ठीक है, जिसके कारण इसको ब्लाइंड स्नेक बोलते हैं। ये सिर्फ लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा है या कम है इसी के हिसाब से अपनी क्या करता है, मूवमेंट करता है, या मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाता है। और ये बहुत ही छोटा होता है, ठीक है। देखने में ये आप अगर छोटा देखेंगे, आप इसको देखेंगे तो आप पहचान नहीं पाएंगे कि ये अर्थवॉर्म है या फिर ये स्नेक है, जिसका नाम क्या है, टिफ्लोप्स है, ठीक है। इसके बॉडी पे स्केल्स होते हैं, इसके बॉडी पे स्केल्स होते हैं और इसी के कारण ही ये अर्थवॉर्म से क्या होता है, डिफरेंट। अर्थवॉर्म में हमको क्या देखने को मिलता है, उसकी बॉडी पे सेगमेंट्स, और इसमें क्या देखने को मिलेंगे हमें इसकी बॉडी पे स्केल्स, ठीक है। ये था इसको पहचानना और स्नेक को पहचानने में अंतर, मतलब जिन वजह से आप इन दोनों में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है, अर्थवॉर्म और टिफ्लोप्स में। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है हमारा नेक्टूरियस क्या है? नेक्टूरियस इज, नेक्टूरियस क्या है? हेलबेंडर, कॉन्गोईल, मड पपी या ब्लाइंड वॉर्म। तो जैसा कि हम जानते हैं नेक्टूरियस क्या होता है हमारा, मड पपी, हमारा option number C correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा फायर बेली टोड इज, जो फायर बेली टोड है वो क्या है? एम्फीन्यूमा, बॉम्बिया, नॉक्टूरियस या सैलामेंड्रा। तो हम उसे क्या बोलते हैं, बॉम्बिना के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा which is not a true amphibian mammal, कौन सा एक ट्रू एम्फीबियन एनिमल नहीं है? सैलामेंडर, टोड, टॉर्टोइज या फ्रैग। तो जैसा कि हम जानते हैं टॉर्टोइज जो है एक ट्रू एम्फीबियन नहीं है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है a true wood boring, a wood boring mollusca shipworm is, जो वुड बोरिंग मतलब लकड़ी में छेद करने वाला mollusca या शिपवॉर्म कौन सा है? काइटन, टेरिडो, लिमैक्स या पेटला। तो हम उसे क्या बोलते हैं? टेरिडियो होता है, जो क्या करता है, है तो mollusca लेकिन लकड़ी में भी क्या करता है, छेद करता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, silk thread is obtained from silk moth during, जो सिल्क धागा है वो सिल्क मॉथ में किस स्टेज पे मिलता है? Pupa stage, larva stage, nymph stage या अडल्ट स्टेज। तो जैसा कि हमको पता है सिल्क मॉथ में जब प्यूपा स्टेज पे होता है कौन, सिल्क मॉथ, उस स्टेज में हमें क्या देता है, वो सिल्क देता है। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे देता है। जो सिल्क मॉथ होता है, सिल्क मॉथ में क्या होता है, जब ये अपने प्यूपा स्टेज पे होता है, प्यूपा स्टेज पे इसका जो लार होता है या जो थूक होती है, ये अपने चारों तरफ उससे अपने लिए प्रोटेक्टिव कवरिंग बना देता है, ठीक है। अब ये प्रोटेक्टिव कवरिंग क्या होता है, जैसे ये हवा के कांटेक्ट में आता है वैसे ही ये क्या होने लग जाता है, हार्ड होने लग जाता है, और हार्ड होके ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, सिल्क के थ्रेड में कन्वर्ट हो जाता है। तो बेसिकली क्या होता है, जो इसका प्यूपा स्टेज है, प्यूपा स्टेज अपने आसपास क्या फेंकता है, अपना लार्वे का या अपनी थूक का अपने आसपास क्या बनाता है, एक घेरा बनाता है, ठीक है। वो घेरा जब हवा के कांटेक्ट में आता है तो किस में कन्वर्ट हो जाता है, सिल्क में, ठीक है। सिल्क या मैं बोलूँ सिल्क थ्रेड में कन्वर्ट हो जाता है, और इस स्टेज को बोलते हैं कोकून, ठीक है। या फिर जो अपने चारों पास ये जो बनाता है अपना प्रोटेक्शन के लिए, उसे क्या बोलते हैं, कोकून बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा ऑर्गन पाइप कोरल is, जो हमारा ऑर्गन पाइप कोरल है ये क्या होता है, ट्यूबिपोरा, एस्ट्रे, हेलीपोरा या फंजिया। तो जैसा कि आपने एनसीईआरटी में पढ़ा होगा, ऑर्गन पाइप कोरल जो नाम दिया गया है ये किसके लिए दिया गया है, ट्यूबीपोरा के लिए, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर वन। तो ये थे हमारे इस वीडियो के प्रश्न, और यहीं पे हमारा animal kingdom के आज तक के आए हुए प्रश्न क्या होते हैं, समाप्त होते हैं। और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।